नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का PT education चैनल पर। SWITZERLAND का नाम आप सभी ने सुना होगा। वर्ल्ड के मैक्सिमम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर इसी देश में मौजूद है। यहाँ के कुछ प्रमुख शहर जिनमें जिनेवा, ज्यूरिख, बर्न, ये सारी आपने नाम सुने होंगे। डावोस जहाँ पे इकोनॉमिक समिट होती है हर साल। तो SWITZERLAND को फाइटर प्लेन्स की आवश्यकता क्यों पड़ गई? क्या SWITZERLAND का कोई दुश्मन है? और अगर दुश्मन नहीं है तो वो क्यों फाइटर प्लेन्स को खरीद रहा है और अपने बिलियंस ऑफ डॉलर्स इसमें खर्च कर रहा है? हम आज इसी पे चर्चा करेंगे। अभी हाल ही में क्या हुआ, आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं कि SWITZERLAND एक डायरेक्ट डेमोक्रेसी है। यहाँ पर कोई भी मेजर पॉलिसी का इशू होता है तो वहाँ पे जनता सीधे रेफरेंडम के माध्यम से बताती है कि क्या ये हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो SWITZERLAND में ये जो परचेजेस होनी थी फाइटर प्लेन्स की, उसके लिए भी एक डायरेक्ट रेफरेंडम हुआ जिसमें थोड़े से मार्जिन से, सिर्फ 0.1% के मार्जिन से मेजॉरिटी ने कहा, कह दिया कि आप ऐसा है फाइटर प्लेन्स को परचेज कीजिए। तो ये फाइटर प्लेन आप यहाँ पे जो देख रहे हो ये दरअसल वो फाइटर प्लेन नहीं है जो वो परचेज करने वाले हैं। अभी तो उनको डिसाइड करना है कि वो करेंगे कौन सा। अभी तो सिर्फ उनको देश की जनता का अप्रूवल मिला है कि आप ले सकते हो। ये fighter plane second world war के समय का एक अमेरिका का वेटरन प्लेन है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया। अब आगे चलते हैं, SWITZERLAND के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, स्विस हिस्ट्री के बारे में जानेंगे। SWITZERLAND ने आज तक वॉर क्यों नहीं लड़ी, पिछले 200 साल से उसकी मिलिट्री न्यूट्रलिटी क्यों है, इन सारी चीज़ों को समझेंगे। अब यहाँ पे आप SWITZERLAND का मैप देख सकते हो। यहाँ पे आप पड़ोसी देशों को देख लो, आपको एक तरफ फ्रांस दिख जाएगा, बहुत बड़ी पावर है यूरोप की, सबसे बड़ी अगर मिलिट्री पावर की बात की जाए तो वो फ्रांस है। फिर आपको जर्मनी दिखेगा, यूरोप की दूसरी सबसे बड़ी शक्ति और इकोनॉमिक पावर। और तीसरी तरफ आपको इटली दिखेगा जो एक समय रोमन साम्राज्य के समय विश्व पे राज करता था। आई I mean mean, उस समय विश्व Asia, यूरोप और Africa ही होता था, तो मैक्सिमम पे तो इन्हीं का शासन था। तो SWITZERLAND तीन तरफ से नाटो के देशों से घिरा हुआ है। अब इसके कोई खतरे नहीं है। देखिए नाटो का फुल फॉर्म आप सभी मुझे कमेंट थ्रेड में बताएंगे, और नाटो में वो कौन सा आर्टिकल है जो कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करता है, ये भी आप मुझे बताएंगे। नाटो के होने का मतलब है कि पश्चिमी देश तो आपकी पूरी सहायता कर रहे हैं, आपका सहयोग कर रहे हैं, आप चारों तरफ से उनसे घिरे हुए हो, आपको कोई दिक्कत ही नहीं होनी। अब आप सोचो, दो दो वर्ल्ड वॉर हो गए। वर्ल्ड वॉर वन पाँच से छः साल चला, वर्ल्ड वॉर टू छः साल चला। फ्रांस और जर्मनी जो एक दूसरे के दुश्मन थे, दोनों ने कितने युद्ध लड़े इसी बॉर्डर पे, लेकिन SWITZERLAND पर आंच भी नहीं आई। SWITZERLAND ने अपने आप को एकदम न्यूट्रल रखा। तो आज उसे प्लेन्स की ज़रूरत क्यों पड़ गई, इसलिए ये बात बार बार उठ रही है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ देखिए, ये बेसल देखिए, तो बेसल से जुड़े हुए बेसल नॉर्म्स किस चीज़ से हैं संबंधित, ये आप मुझे कमेंट थ्रेड में बताइए। बेसल नॉर्म्स जो हैं ये किस चीज़ से संबंधित हैं। फिर आप यहाँ पे ज्यूरिख देख सकते हो, एक और इम्पॉर्टेंट, इसमें थोड़ा सा हाईलाइटर सही करते हैं क्योंकि ये I think दिख नहीं रहा है।
तो यहाँ पे आप ज्यूरिक देख सकते हो, ये आपको दिख रहा है ना ज्यूरिक, ये भी इंपॉर्टेंट इनका सिटी है। इसके बाद आप जिनेवा देख सकते हो, विश्व में चाहे आप डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर ले लो, चाहे डब्ल्यू टी ओ का ले लो, और इसके अलावा कौन कौन से हेडक्वार्टर जिनेवा में हैं आप मुझे बताइए। तो ये सारे इंपॉर्टेंट सिटीज़ यहाँ पे हैं और इसकी जो कैपिटल है वो बर्न है। याद रखिएगा SWITZERLAND की जो कैपिटल है वो बर्न है। यहाँ पे ऑस्ट्रिया भी आपको एक तरफ दिख जाएगा, एक जो मेरे से कंट्री मिस हो गया, ये भी नाटो का सदस्य है। और ये छोटा सा लिंचटेनस्टीन आपको दिख जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है, छोटा सा देश है और ये डबली लैंडलॉक्ड नेशन है, ये चीज़ याद रखिएगा, मैंने पहले भी अपने वीडियोस में बताया है। तो हुआ क्या, अब देखिए SWITZERLAND सबसे ज़्यादा शांतिपूर्ण स्थिति में रहने वाला देश है पूरी दुनिया में और इसका कोई भी अपना एक मिलिट्री एजेंडा नहीं है, इसका कोई भी दुश्मन नहीं है। ज़्यादातर जो प्रोमिनेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे कि डब्ल्यू एच ओ, डब्ल्यू टी ओ, वो यहाँ पे मौजूद हैं। अभी 27 सितंबर को जो अभी आपका संडे बीता है उस दिन रेफरेंडम हुआ था जिसमें केवल एक थिन मेजोरिटी से, आप समझिए 9000 वोट ज़्यादा पड़े उन लोगों के जिन्होंने इस परचेज को अप्रूव कर दिया, केवल 9000 वोट के अंतर से। SWITZERLAND में लगभग 3 मिलियन वोटर्स हैं, 3 मिलियन का मतलब हो गया 30 लाख लोगों ने वोट किया, जिसमें से लगभग ये 100% वोटिंग हुई है, क्योंकि वहाँ पे बहुत से ऑप्शंस होते हैं, आप आराम से वोट डाल सकते हो, आप घर पे भी बैठ के इंटरनेट के ऊपर मोबाइल के माध्यम से वोट डाल सकते हो। बहुत ही ज़्यादा एडवांस डेमोक्रेसी है और डायरेक्ट डेमोक्रेसी है। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी अगर SWITZERLAND है तो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या होती है, कोई इसको कमेंट थ्रेड में बताएगा? और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में भारत कौन सी डेमोक्रेसी है, डायरेक्ट डेमोक्रेसी है या इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है? तो इसमें सिर्फ 9000 लोगों ने वोट ज़्यादा कर दिया। किस लिए वोट कर दिया? कि ऐसा है आप वॉर प्लेन्स को खरीद सकते हो, आप फाइटर प्लेन्स को खरीद सकते हो। 50.1%, केवल 50.1% लोगों ने कहा कि आप खरीद सकते हो, 49.9% लोगों ने कहा कि नहीं खरीद सकते। फिर भी मेजॉरिटी जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी की पावर है उसके आधार पर ये परचेज होगी, भले वो 9000 वोट्स हैं, 900 वोट्स हैं, 90 वोट्स हैं, तो भी ये परचेज होती। SWITZERLAND की छोटी सी जनसंख्या है भाई, 30 लाख लोग बहुत ज़्यादा नहीं होते, वो भी एक अमीर देश में, तो वो डायरेक्ट डेमोक्रेसी को चला सकते हैं जहाँ पे हर मेजर इशू पे रेफरेंडम होता है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब SWITZERLAND की थोड़ी सी वॉर हिस्ट्री देखते हैं कि इन्होंने युद्ध क्यों नहीं लड़े, इनकी मिलिट्री न्यूट्रलिटी क्यों है। तो यहाँ पे एक स्पेलिंग गलत हो गई है, यहाँ पे आर हो जाएगा, टी के बाद आर हो जाएगा। तो मिलिट्री न्यूट्रलिटी इन्होंने मेंटेन करके रखी है काफ़ी सदियों से, मतलब ये लगभग 200 साल का इतिहास हो रहा है। वर्ल्ड वॉर 1 आप ले लीजिए चाहे वर्ल्ड वॉर 2 ले लीजिए, इन्होंने सक्सेसफुली अपनी इस नीति पर काम किया, ठीक है। इन्होंने कभी भी लड़ाई नहीं की, अपने आप को न्यूट्रल बना के रखा, चाहे वर्ल्ड वॉर 1 रही हो, 2 रही हो, ना एलाइड पावर की तरफ से ना एक्सिस पावर की तरफ से, किसी की तरफ से भी इन्होंने कोई काम नहीं किया। आखिरी बैटल जो SWITZERLAND ने लड़ी थी दोस्तों, वो पता है कब की है? जब SWITZERLAND का एक कॉन्स्टिट्यूशन बना था 1848। तो आखिरी बैटल जो इनकी थी 1847 में, वो दरअसल एक सिविल वॉर थी। इन्होंने आपस के ही लोगों से लड़ा क्योंकि इनके जो पूरा का पूरा देश है उसमें कुछ हिस्से ऐसे थे, वहाँ के कैंटन्स ऐसे थे। अब यहाँ पे कैंटन्स बोला जाता है राज्यों को, जैसे हमारे यहाँ क्या बोलते हैं, हमारे यहाँ स्टेट्स बोलते हैं। अमेरिका में क्या कनाडा में क्या बोलते हैं, कनाडा में प्रोविंसेस बोलते हैं। फर्क देखिए आप। और रशिया में क्या बोलते थे, सोवियत्स बोलते थे। तो रशिया में इस चीज़ को सोवियत बोलते हैं, मतलब एक प्रांत, एक छोटा सा मतलब एरिया, ऑटोनॉमस एरिया। कनाडा में प्रोविंस बोलते हैं, इंडिया में स्टेट्स बोलते हैं, और वैसे ही SWITZERLAND में कैंटन्स बोला जाता है, याद रखिएगा। तो वहाँ के दो कैंटन ऐसे थे जो रिफ्यूज कर रहे थे कि वो नए कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा नहीं बनेंगे। अमेरिका में भी तो सिविल वॉर लड़ी गई थी एटीन सिक्सटीज़ में, कौन सा विषय था आप मुझे बताइए। और अमेरिका नॉर्थ और साउथ में बट चुका था। साउथ वाले कह रहे थे कि नहीं हम आपके साथ नहीं जाएंगे, हम अलग अमेरिका बना लेंगे, और नॉर्थ वाले जो थे वो कह रहे थे नहीं हम तो हम तो आपको लेके रहेंगे। तो अमेरिका में किस विषय पर यह सिविल वॉर हुई थी और उस समय के अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे, ये कमेंट थ्रेड में आप मुझे ज़रूर बताइए। तो SWITZERLAND के इस नए कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से वहाँ के कुछ कैंटन्स जो रेफ्यूज़ कर रहे थे, तो इसी समय इनकी सिविल वॉर हुई थी। ये आखिरी लड़ाई थी, इसके बाद से SWITZERLAND ने कोई भी लड़ाई नहीं लड़ी। तो आज लगभग इसके आप समझिए 170 175 ईयर्स पूरे हो रहे हैं, SWITZERLAND ने कोई भी लड़ाई नहीं लड़ी है और एक मिनिमम स्टैंडिंग आर्मी को मेंटेन किया है। ज़्यादा इनकी सेना नहीं होती है, इनके वास्तव में ऐसे कोई भी शत्रु नहीं है और ये लगभग दोनों वर्ल्ड वॉर में न्यूट्रल थे। ये कुछ बेसिक जानकारी हो गई। अब हम देखते हैं उस लड़ाई के बारे में जो SWITZERLAND ने आखिरी बार लड़ी थी। तो इस लड़ाई का नाम है सुंदरबंद वॉर, ठीक है। सुंदरबंद दरअसल इनके कैंटन्स को कहा जाता है। अब यहाँ पे आप इस मैप को ध्यान से देखिए, इसमें जो येलोविश पोर्शन आपको दिख रहा है, जितना भी आपको ये येलोविश पोर्शन दिख रहा है, ये वो एरिया था, ये वो कैंटन थे जो उस समय 1848 के कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मान रहे थे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो आज जो इनकी कैपिटल है बर्न, उसके जस्ट सटा हुआ कंटेगुअस जो क्षेत्र है वहां पे भी ल्यूसर्ने, ऑबवाल्डन, यूरी, जग, ये सारे जितने भी थे ये मान नहीं रहे थे। तो इन्होंने आखिरी में इसी एरिया को गेन करने के लिए ये लड़ाई लड़ी थी। इसमें कुछ लोग आप देख सकते हैं जो हल्के से ब्राउन में हैं वो न्यूट्रल थे, तो ये पावर पूरी न्यूट्रल थी, और ये जो ग्रीन थे ये कन्फेडरेटरी एक बना चुके थे, ठीक है। तो उस पूरे SWITZERLAND को एकजुट करने के लिए और यहाँ पे अपना शासन बनाए रखने के लिए एक नए कॉन्स्टिट्यूशन के तहत SWITZERLAND ने आखिरी सुंदरबंद लड़ाई लड़ी थी 1847 में। 1847 कितने पहले की बात हो गई, भारत की तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले इन्होंने आखिरी लड़ाई लड़ी। तो आप सोच लीजिए कितने समय पहले से ये चीज़ चली आ रही है। अब हम देखते हैं स्विस की मिलिट्री के बारे में। तो SWITZERLAND की जो मिलिट्री है, दरअसल इनका डिफेंस बजट जो है वो सिर्फ पाँच मिलियन डॉलर का है, ठीक है, पाँच मिलियन डॉलर। तो एक मिलियन में कितने लाख होते हैं, दस लाख होते हैं, तो पचास लाख डॉलर का केवल इनका एक बजट है। और इसमें आर्मी में इनके केवल इक्कीस हज़ार बेसिकली जो एक्टिव ट्रूप्स हैं वो हैं। अगर आर्मी की बात की जाए तो 326 टैंक्स हैं लगभग इनके पास, और अगर फाइटर प्लेन्स की बात की जाए तो फाइटर प्लेन्स की इनकी जो फ्लीट है, अच्छा ये आप रीज़न सुन लीजिएगा, 2030 तक इनकी जो अभी फाइटर प्लेन्स की फ्लीट है वो पूरी तरीके से आउटडेटेड हो जाएगी, तो इनको उसे अपडेट करना है, इसलिए ये नए लेना चाहते हैं। अब ये क्या-क्या लेना चाहते हैं इसके बारे में भी सुन लीजिए। अभी तक SWITZERLAND ने डिसाइड नहीं किया है कि उसे एक्चुअली कौन से फाइटर प्लेन लेने हैं। वो रफेल पे भी सोच रहा है, जो रफेल हमने खरीदा है, साथ ही साथ वो लॉकहीड मार्टिन, लॉकहीड मार्टिन दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है जो कि रक्षा से जुड़े हुए सामान बनाती है, अमेरिका की कंपनी है, उससे भी परचेस करने की सोच रहा है। और इसके अलावा बहुत सी कंपनी है जैसे कि मार्टिन हेली के बारे में भी सोच रहा है, बोइंग है तो बोइंग भी विमान बनाती है, इसके बारे में भी सोच रहा है। ये सारी चीज़ें एक्चुअली ये सोच रहा है। अब पूरा का पूरा जो SWITZERLAND का एरिया है ज़्यादा बड़ा तो है नहीं, मतलब चालीस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र है। भारत का तो आपको पता ही है बत्तीस लाख से ज़्यादा है। पाँच मिलियन डॉलर मैंने आपको बता दिया इन लोगों का आर्मी का बजट होता है। इक्कीस हज़ार एक्टिव ट्रूप्स हैं। आज मेजोरिटी जो जनसंख्या है SWITZERLAND की वो नहीं चाहती कि उनके पास कोई भी डिफेंस हो। उन्नीस सौ पिचासी में आखिरी बार एक सर्वे कराया गया था इस चीज़ को लेके, तो उसमें पैंतीस परसेंट लोगों ने कहा था कि डिफेंस और आर्मी की क्या ज़रूरत है, इसको स्क्रैप कर दीजिए। अभी हाल ही में अब ये वाला रेफरेंडम तो एक्सेप्ट कर लिया गया, लेकिन 2014 में भी ऐसा एक रेफरेंडम हुआ था, उसमें भी कुछ यहाँ पे परचेस की बात थी डिफेंस से जुड़े हुए, तो उसको रिजेक्ट कर दिया गया था। इसलिए उम्मीद थी कि ये वाला भी रिजेक्ट हो जाएगा, बट बेसिकली इस बार थोड़ी सी चीज़ें बदल गई हैं। अगर SWITZERLAND की जीडीपी की बात की जाए तो ये 750 बिलियन डॉलर की है, मतलब अभी ये एक ट्रिलियन डॉलर की भी नहीं है। और भारत की कितनी है? भारत की यहाँ पे 2.9 ट्रिलियन है, जो इस बार कॉन्ट्रैक्ट करेगी कम से कम 20% से। तो इतनी भारत की है, 750 बिलियन डॉलर की जो जीडीपी है वो SWITZERLAND की है, ये चीज़ याद रखिएगा। अब स्विस हिस्ट्री आपको थोड़ा सा यहीं पे समझा दूं कि एक्चुअली हुआ क्या था। देखिए SWITZERLAND जो था, SWITZERLAND की मर्सनरीज होती थी, स्विस मर्सनरीज, ये बहुत ही ज़्यादा फेमस थी। मर्सनरीज मतलब लड़ाके, योद्धा। जैसे आपने देखा कि हमारी जो भारतीय सेना है इसमें आपको गोरखा, गोरखा एक पूरी की पूरी बटालियन मिलती है कि नहीं मिलती है? तो गोरखा वॉरियर होते कहाँ के हैं? नेपाल के होते हैं। तो ये गोरखा सिर्फ भारत की सेना में काम नहीं करते, इनको लाने वाले तो अंग्रेज हैं, ये ब्रिटेन की सेना में भी काम करते हैं, क्योंकि इनके पास बहुत ही स्पेशल कैपेबिलिटीज होती हैं, ठीक है। इनकी जो स्किल्स होती हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं और ये कद में भी काफ़ी अच्छे होते हैं और शरीर के भी काफ़ी मजबूत होते हैं। तो वैसे ही पूरे यूरोप में एक समय स्विस मर्सनरीज हुआ करती थी पंद्रहवीं शताब्दी तक। जितनी भी लड़ाई होती थी उसमें SWITZERLAND के जो योद्धा होते थे इनकी काफ़ी डिमांड होती थी। और चौदह सौ निन्यानवे में SWITZERLAND को आज़ादी मिली। चौदह सौ निन्यानवे, इसके ठीक एक साल पहले भारत में वास्को डी गामा आया था। चौदह सौ निन्यानवे में SWITZERLAND को आज़ादी मिलती है होली रोमन एम्पायर से। होली रोमन एम्पायर जो था उसका इस पर कब्जा था पूरा का पूरा।
तो SWITZERLAND उसके बाद कुछ समय तक अपनी मर्सनरीज के लिए लड़ता है, इनकी मर्सनरीज जो रहती हैं उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है, और उसके बाद यहाँ पे धीमे धीमे करके सारी चीज़ें ख़त्म होती हैं। देखिए SWITZERLAND की मर्सनरीज ने ऑस्ट्रिया के साथ एक लड़ाई लड़ी थी। ऑस्ट्रिया में हैप्सबर्ग एम्पायर था जिसका कोलैप्स हो गया था पहली वर्ल्ड वॉर के बाद, और यहाँ पे बहुत ही सक्सेसफुली अपने आप को डिफेंड किया था, जिसकी वजह से इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी। फिर 1847 में इन्होंने अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, अपने आप को सेपरेट कर लिया, और तब से एक्चुअली कोई भी वर्ल्ड वॉर या कोई भी वॉर में ये लोग पार्टिसिपेट नहीं किए हैं। नाटो से चारों तरफ से घिरे हुए हैं। अभी जो इनकी पूरी की पूरी फ्लीट है उसकी वैलिडिटी या आप कह सकते हो उसको अपग्रेडेशन की ज़रूरत 2030 तक पड़ने वाली है। तो अब हमें देखना है कि SWITZERLAND कौन से परचेजेस करेगा। पहले भी एक रेफरेंडम हुआ था 2014 में, रिजेक्ट हो गया था, बट इस बार जो रेफरेंडम है वो एक्सेप्ट हुआ है। 9000 वोट के केवल एक छोटे से मार्जिन से एक्सेप्ट हुआ है। बट यही डेमोक्रेसी की सुंदरता है कि आपको इसमें जो मेजॉरिटी है वो मेजॉरिटी है, उसकी बात को माना जाता है। थोड़ा सा यहाँ पे ये चीज़ हो जाती है। अब इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया गया है, SWITZERLAND अपनी परचेजेस करेगा और इस मामले में कोई भी अपडेट होगा तो हम आप तक ज़रूर लाएंगे। तो SWITZERLAND की ये हिस्ट्री आपको कैसी लगी, SWITZERLAND को क्या ये परचेस करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और SWITZERLAND के आखिर में दुश्मन क्या हैं, कौन-कौन से दुश्मन हो सकते हैं या कौन से ऐसे फैक्टर्स हो सकते हैं आने वाले समय में जिससे SWITZERLAND को इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। अच्छा, एक बात और बता दूं आपको, SWITZERLAND के पास अगर कोई एयरफोर्स नहीं है तो ऐसे बहुत से देश हैं, जैसे कि आयरलैंड आपका है, इसके पास भी कोई एयरफोर्स नहीं है। माल्टा एक छोटा सा कंट्री है, इसके पास भी नहीं है। आप देखेंगे तो सोमालिया, वैसे तो यहाँ पे लुटेरे ही रहते हैं बेसिकली, और लाइबेरिया, लाइबेरिया भी एक छोटा सा कंट्री है वेस्टर्न Africa कॉन्टिनेंट में, और साथ ही साथ लग्जमबर्ग, इसको तो वैसे भी कोई ज़रूरत नहीं, बगल में ही फ्रांस और जर्मनी बैठे हैं तो ये उन्हीं से हेल्प ले लेगा। तो ये कुछ और कंट्रीज़ थे बेसिकली जिनके पास अपनी नहीं है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइए। टीम पीटी की तरफ से ये रिसोर्सेज आप ही के लिए हैं, इनमें एनरोल कीजिए और इनका लाभ उठाइए। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।